कुर्मूरे के चिवडे की सामगरी देख लेंगे उसके लिए हमें लगेगा कुर्मूरा और ये मैंने 200 ग्राम लिया है और इसे मैंने हलका सेख लिया है आप माइक्रोवेव में भी इसे सेख सकते हो यहाँ पे है कुछ मूंफली और मैंने आधा कप ली है मैंने इसे तला हुआ है और ये है डाल जो चिवडा में जो डाल डालते है और ये भी मैंने आधा कप ली है इसको भी मैंने तला हुआ है और यहाँ पे है सूखा नारियल और इसे मैंने pieces में काटके इसे भी तल लिया है और ये है आदा कप सूखे मसालों में यहाँ पर है धनिया पाौडर, 2 टेबल स्पून लिया है मैंने एक टेबल स्पून है जीरा पाौडर, एक चमच है हल्दी और देळ टेबल स्पून है लाल मिर्च पाौडर और लालमेज पाउडर आप आपके स्वाद नुसार कम जादा कर सकते हो एक चमच है, सौफ है, एक टेबल स्पून लिया है मैंने नमक है और चीनी है, चीनी मैंने दो टेबल स्पून ली हुई है ये भी आप आपके इच्छा नुसार कम जादा कर सकते हो पाकी की सामगरी में हम देखेंगे, एक चमच जीरा, एक चमच राई, यह है करी पत्ते, और मैंने थोड़े सुखे करी पत्ते ही लिये हैं, जिससे वो जल्दी फ्राय हो जाएंगे, और अमचूर है, एक चमच एक टीस्पून लिया है मैंने, और एक चौथाई चमच है गर्दे, हम सारे मसाले, नमक, चीनी साभी मिक्सी में डाल के पीस लेंगे, यहाँ पर एक टड़ाई में मैंने, एक चौथाई कप तेल गरम करने रखा है, जैसी हमारा तेल गरम हो जाता है हम उसमें राई और जीरा डालेंगे, मैं इसमें अब करी पत्ते डालेंगे. हमारा तड़का अब तयार है और पर गैस बन कर दूंगी यहां पर एक बड़े से थाले में मैंने मूर्मूरे डाले हैं उस पर हम सिंगाने या मूंफली डालेंगे तली हुई तली हुई डाल डाल देंगे और यह तले हुए नारियल के तुकड़े यहां पर हमने यह मसाला पीस लिया है वह हम इस पर फैलाएंगे अब हम हमारा यह तड़का इस पर डालेंगे इन सभी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से उसी कड़ाई में हम इस पूरे मिश्रन को डाल के एक बाल मिक्स कर लेंगे हमने चिवडे को अच्छे से मिक्स कर लिया है और आखिर में हम यह अमचूर पावडर डालेंगे और फिर से इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और हलका सा गरम कर लेंगे हमारा चिवडा या भड़ंग तयार है और इसे अब हम सर्फ करेंगे हमारा कुर्मूरे का चिवडा या भड़ंग तयार है और ये काफी अच्छी बनती है और स्वादिश्ट भी है और जट से बनती है तो इसे इस दिवाली पे घर पे ज़रूर ट्राइ कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले हुआ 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 है